Hello, welcome to SELECT IAS। कैसे हैं आप लोग? आज हम बात करेंगे UPPSC Prelims की प्रिपरेशन कैसे करना है। लगभग दो महीने हैं आपके पास और फोर्टीन्थ मई को आपका Prelims का एग्ज़ाम है। तो इस दो महीने में कौन सी अप्रोच फॉलो करें जिससे आपका Prelims एग्ज़ाम क्लियर हो सके। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि सर इस बार Prelims का एग्ज़ाम काफ़ी टफ होने वाला है क्योंकि नंबर ऑफ़ सीट्स कम है। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं कि Prelims का एग्ज़ाम हर साल सेम लेवल का होता है। बट प्रॉब्लम ये है ना कि कई सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स, यूट्यूब चैनल्स आपको इतना गुमराह कर देते हैं, अपने पेड कोर्सेज बेचने में लगे रहते हैं कि आपको कॉन्फिडेंस ही नहीं होता है कि आपका Prelims एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा। और हम बेसिक बुक से शिफ्ट होकर के उनके कोचिंग मटेरियल्स पर डिपेंडेंट हो जाते हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों पर आज हम बात करेंगे। आप इस पूरे वीडियो को देखिए और जो अप्रोच मैं आपको बता रहा हूँ उसको फॉलो करिए, हंड्रेड परसेंट आपका Prelims एग्ज़ाम क्लियर होने वाला है, ठीक है। और एक बात हमेशा याद रखिए कि knowledge is equal to success नहीं होता है, ठीक है। सक्सेस आपके लिए क्या है? पीसीएस में सिलेक्शन लेना इस वक्त। नॉलेज बाद में ले लीजिएगा, जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा ना तो आप नॉलेज लेते रहिए ऑफिस में बैठकर। आपका टारगेट सिर्फ पीसीएस में सिलेक्शन लेना है। कुछ लोग इस पर डिबेट भी कर सकते हैं कि सर सक्सेस हर इंसान के लिए अलग-अलग होता है। वो फिलोसॉफिकल डिबेट हम किसी और दिन करेंगे, बट फिलहाल हम Prelims कैसे क्लियर करना है उस पर बात करते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है कि सर क्या UPPSC एक टफ एग्जाम है? देखिए, अगर आप डिमांड के अकॉर्डिंग सप्लाई देते हैं ना तो UPPSC Prelims एग्जाम क्लियर करना काफ़ी ईजी होता है, ठीक है। अगर मैंने इस एग्जाम को क्लियर किया है तो आप भी कर सकते हैं, बशर्ते आपको डिमांड के अकॉर्डिंग सप्लाई देना पड़ेगा। अदरवाइज़ आप इधर उधर की चीज़ों में लगेंगे ना तो फिर आपका Prelims एग्जाम क्लियर भी नहीं होगा। भले भी आप एक नॉलेजेबल पर्सन बन जाएंगे, एक प्रोफेसर बन जाएंगे, काफ़ी अच्छा नॉलेज, काफ़ी अच्छा डिबेट कर सकते हैं किसी टॉपिक पर, लेकिन आपका ये पीसीएस एग्ज़ाम क्लियर नहीं होगा। तो आपको हमेशा याद रखना है कि डिमांड क्या है इस एग्ज़ाम की और आप सप्लाई क्या दे रहे हैं, ठीक है। तो हमेशा डिमांड के अकॉर्डिंग आप तैयारी करिए अपनी। जो भी आप शेड्यूल बनाते हैं, जो भी बुक्स पढ़ते हैं, जो भी आप अपने खुद के नोट्स पढ़ते हैं, जो भी रिवीजन करते हैं, आप हमेशा याद रखिए कि क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग ही आपको तैयारी करनी है कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं उसका लेवल क्या है और आपकी तैयारी का लेवल क्या है, तभी आपका एग्ज़ाम क्लियर होगा, ठीक है। इधर उधर की चीज़ें आप बिल्कुल ना करें, तो बिल्कुल आप इस एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हैं। जो चीज़ें मैं यहाँ बता रहा हूँ आप उसको फॉलो करते जाइए। वैसे आप लोगों को पता होगा Prelims का पैटर्न क्या है, फिर भी मैं एक बार बता देता हूँ। देखिए, दो पेपर्स होते हैं, एक जीएस का और दूसरा सीसैट का। जीएस मीन्स जनरल स्टडीज़ का होता है, टोटल 150 क्वेश्चंस होते हैं, टोटल 200 मार्क्स का होता है और एक क्वेश्चन 1.33 मार्क्स का होता है, ठीक है। इसमें आपको स्कोर करना होता है, इसी के ऊपर आपका मेरिट डिसाइड होता है। सीसैट में एप्टीट्यूड, रीजनिंग, हिंदी, इंग्लिश इस तरह के सब्जेक्ट्स होते हैं। आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इसमें टोटल 100 क्वेश्चंस होते हैं और टोटल 200 मार्क्स का होता है, एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है, ठीक है। इसमें भी आपको निगेटिव मार्किंग मिल जाएंगे जीएस की तरह। इसमें आपको 33% ही लाना है, जस्ट लाइक यूपीएससी, तो आपको 33% ही स्कोर करना है जिससे ये क्वालिफाई हो सके। अल्टीमेटली आपको जीएस में ही स्कोर करना है। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट करें जिसकी वजह से हमारा सिलेक्शन हो जाए।
देखिए, हर साल का कट ऑफ अलग अलग होता है, लेकिन आप 90 प्लस क्वेश्चंस करके आइए जिससे आप एक सेफ जोन में हो जाते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि 90 प्लस क्वेश्चंस अगर सही करके नहीं आते हैं आप तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। इवन आप 85 क्वेश्चन सही करके आते हैं तो भी आपका सिलेक्शन हो जाता है। रिजर्व कैटेगरी वाले अगर वो 80 क्वेश्चन सही करके आते हैं तो भी उनका सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि आप सेफ जोन में जाना चाहते हैं तो 90 प्लस क्वेश्चन सही करके आइए। होता क्या है ना, जब Prelims का एग्जाम हो जाता है तो अलग अलग यूट्यूब चैनल्स प्रेडिक्शन करते हैं कि इस बार Prelims का कट ऑफ कितना जाना चाहिए, लेकिन उन सब चीज़ों में आप अपना टाइम वेस्ट ना करें। आप एक महीने इसमें टाइम वेस्ट कर देंगे, मेंस के लिए आंसर राइटिंग नहीं कर पाते हैं आप, इसकी वजह से Prelims तो क्लियर हो जाता है लेकिन मेंस आप क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। अपने आप को सेफ जोन में रखने के लिए आप 90 प्लस क्वेश्चन सही करके आइए आउट ऑफ 150, ठीक है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि किस तरह के कैंडिडेट्स आपको एग्जाम सेंटर पर मिलते हैं। पहले वो होते हैं जिनका फर्स्ट अटैम्प्ट होता है, जिसको हम फ्रेशर कहते हैं। सेकंड टाइप के वो होते हैं जिन्होंने पहले अटैम्प्ट दिया हुआ है लेकिन उनका एग्जाम क्वालिफाई नहीं हुआ, जिनको हम नॉन क्वालिफाइड कैंडिडेट्स कह सकते हैं। तीसरे तरह के लोग होते हैं सेलेक्टेड कैंडिडेट्स। इनका सिलेक्शन तो हो जाता है लेकिन ये अपनी रैंक को इम्प्रूव करने के लिए इस एग्जाम को देते हैं। ये सब मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आपका कंपटीशन किस तरह के कैंडिडेट्स के साथ है, ठीक है। अब हम बात करते हैं सोर्सेज पर। वैसे सोर्सेज आपको पता भी होंगे क्योंकि दो महीने रह गए हैं एग्जाम को, तो मैं आपसे ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आपको पता होगा, लेकिन फिर भी मैं अप्रोच पर बात करूंगा कि आपके सोर्सेज को कैसे यूज़ किया जा सकता है। सोर्सेज को मैं दो पार्ट में डिवाइड करूंगा, पहला स्टैटिक और दूसरा करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स के अराउंड 20 से 25 क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है बट मैं मिनिमम बता रहा हूँ कि 20 से 25 क्वेश्चंस आपको करंट अफेयर्स के मिलेंगे, तो इसको तो आप इग्नोर कर ही नहीं सकते। इसके लिए आप मंथली मैगजीन्स पढ़ सकते हैं, एक दृष्टि की एक कंपाइलेशन आता है लास्ट वन ईयर का, उसको आप देख सकते हैं। इसके अलावा SELECT IAS में एक सीरीज़ लॉन्च किया गया है कार के नाम से, ठीक है, करंट अफेयर्स रिवीजन। अप्रैल 2022 से लेकर के अप्रैल 2023 तक के करंट अफेयर्स के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ये सारी चीज़ें इसमें रिवाइज किए जाते हैं। इसके साथ क्विज़ भी होता है, क्विज़ के साथ आपको करंट अफेयर्स का भी प्रैक्टिस कराया जाता है। इसको आप डेली बेसिस पर देख सकते हैं, यूट्यूब चैनल पर आपको videos मिल जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा डेली जो अपडेट्स होते हैं उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि जो आपके लोकल न्यूज़पेपर है उसको आप देख लीजिए, कोई न्यूज़ चैनल्स को आप फॉलो कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि आपके पास अपडेट्स डेली बेसिस पर मिल जाएंगे, तो करंट अफेयर्स की तैयारी आप प्रॉपर तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो करंट अफेयर्स का पोर्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपके सिलेक्शन में। अब हम स्टैटिक पर बात करते हैं। ठीक है, स्टैटिक में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो सोर्स मैं मानता हूँ वो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन इसलिए क्योंकि इसमें आपको मालूम होता है कि UPPSC Prelims का लेवल क्या है और आपका लेवल क्या है। जब आप क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं ना तो आपको पता लगता है कि आपका नॉलेज लेवल क्या है, आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं। उसमें सॉल्यूशंस भी मिलते हैं। जैसे आप घटना चक्र की प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस का एक सीरीज़ आता है उसको आप देख सकते हैं, सब्जेक्ट वाइज सीरीज़ आती है उनकी, उसको आप देख सकते हैं। देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक और तरीका है। मान लीजिए कोई क्वेश्चन है, उसका ऑप्शन ए बी सी डी है, ठीक है, और उसका करेक्ट आंसर ए है, लेकिन बी सी डी ये तीन ऑप्शंस को भी आपको तैयार करना है। देखिए UPPSC के पास नए क्वेश्चंस नहीं होते हैं, वो पुराने क्वेश्चंस को ही घुमा फिरा कर देते हैं, ठीक है। आपको इस चीज़ को समझना होगा।
जैसे मैंने बताया, अगर कोई क्वेश्चन है, अगर ऑप्शन ए करेक्ट है तो बी सी डी ऑप्शंस को भी आपको तैयार करना पड़ेगा, ठीक है। उसका डिटेल सॉल्यूशंस भी आप देखिए, आपको हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस मिलेंगे Prelims एग्जाम में, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, ठीक है। इस बात को याद रखिए। ये एनसीईआरटी बुक्स को आप क्या करिए कि मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करिए। अगर आपने खुद के नोट्स बना रखे हैं एनसीईआरटी बुक्स के, या फिर कोई कंपाइलेशन है आपके पास, मार्केट से आपने लिया हुआ है, या फिर यूट्यूब चैनल्स पर आप देख रहे होंगे कंपाइलेशन, तो उसको आप मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करिए। उसके खुद के शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं आप, ठीक है, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चंस आपको Prelims में एनसीईआरटी बुक से ही मिल जाते हैं, वो चाहे यूपीएससी हो या फिर UPPSC, डायरेक्ट क्वेश्चंस आपको एनसीईआरटी बुक से मिल जाते हैं। अब हम बात करते हैं बेसिक स्टैंडर्ड बुक्स। देखिए स्टैंडर्ड बुक्स जैसे Laxmikanth, Spectrum, Spectrum modern history के लिए होता है, लक्ष्मीकांत पॉलिटी के लिए होता है, तो ये दोनों ही हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम में मिल जाती हैं आपको, ठीक है। वैसे बेसिक स्टैंडर्ड बुक्स आपको तो पता ही होगा, आपने रखा भी होगा। मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि आपको रिवाइज़ करना है मल्टीपल टाइम्स। अगर आपने शॉर्ट नोट्स बना रखा है तो उसको बार बार रिवाइज़ करिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से मैच करिए कि आपके जो नोट्स हैं उसमें से कितना कंटेंट आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से मिल रहे हैं, उसको आप बार बार रिवाइज करिए। टेस्ट सीरीज़ की प्रैक्टिस करिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करिए, उसका डिटेल सॉल्यूशन पढ़िए, ठीक है। अब हम बात करते हैं यूपीजीके की, ठीक है। देखिए अगर आप यूपीजीके ना भी पढ़ते हैं ना तो भी आप Prelims में सिलेक्शन ले सकते हैं। मैंने कभी यूपीजीके नहीं पढ़ा Prelims के लिए, बट हाँ मेंस के लिए जरूर पढ़ा हुआ है। देखिए यूपीजीके की आठ से दस क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं Prelims में, लेकिन अगर आप यूपीजीके नहीं पढ़ते हैं तो भी आपका सिलेक्शन हो जाता है, लेकिन बाकी सब्जेक्ट्स आपका स्ट्रांग होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि यूपीजीके भी नहीं पढ़ा आपने, बाकी सब्जेक्ट भी आपका स्ट्रांग नहीं है, तो आपका सिलेक्शन कैसे हो सकता है, ठीक है। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप यूपीजीके भी पढ़िए, क्योंकि आपको भी पता है अभी दो पेपर्स ऐड हो गए हैं मेंस में जो यूपी स्पेसिफिक है। अगर आप अभी यूपीजीके पढ़ते हैं तो मेंस में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। यूपीजीके आप स्किप ना करें, क्योंकि मेंस में भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि दो नए पेपर्स हैं, ठीक है। आप लोगों ने नोटिफिकेशन देख ही लिया होगा, मेंस का सिलेबस देख लिया होगा आप लोगों ने, ठीक है। तो चलिए ऑल द बेस्ट आप सभी को। इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट है Prelims से रिलेटेड तो आप कमेंट्स में क्वेश्चन कर सकते हैं, उसके लिए हम अलग से वीडियो बना सकते हैं। जाते जाते एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को आप कभी भी इग्नोर ना करें, इसी के बेसिस पर Prelims के क्वेश्चंस बनते हैं। आप चाहें तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आप देख सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह के पेपर्स का पैटर्न है UPPSC Prelims में। ये दो महीने हैं आपके पास, ठीक है। आप चाहें तो इस दो महीने को प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज़ करिए, आपका Prelims एग्जाम हंड्रेड परसेंट क्लियर होने वाला है, ठीक है। लेकिन अगर आप इधर उधर की चीज़ों में भागेंगे ना तो आपका एग्जाम क्लियर नहीं होगा। मुझे नहीं लगता इसके लिए कोई पेड कोर्सेज की ज़रूरत है। आप फ्री में, कई सारे चैनल्स हैं, फ्री में आपको करंट अफेयर्स मिल जाते हैं, फ्री में स्टैटिक पोर्शंस आपको मिल जाते हैं, हर तरीके की तैयारी फ्री में हो जाती है। तो आप जो है फ्री में पूरी तैयारी कर सकते हैं, बशर्ते आपकी अप्रोच सही होनी चाहिए। जो चीज़ें मैंने आपको बताया है उस पर फोकस करिए। इसके अलावा और भी कोई अगर डाउट है आपका तो आप प्लीज़ पूछ सकते हैं। तो चलिए ऑल द बेस्ट आपके एग्जाम के लिए।